सबसे युवा विदायक जन जन की हेते सी हम 36 कौम के हर्द है समराठ हम सब युवाओं के आदर्स कहे जाने वाले हमारे आदंपूर के यसोसी विदायक महद है सुरी भववे जी बिस्तो ही हम सबे के बीच में हैं क्योंकि अक्सरों के सुर को दिल का साज देता हूँ और शब्द को भी अर्थ का परवास देता हूँ अरे सोजनों में तालिया बदने के लिए तैयार हो जाओ क्योंकि अब तो मैं राजनिति की गंगा को आवाज देता हूँ एक बार पूरा सदन पुर्जोर तालियो के माध्यम सब्रंदन कर आए श्री भव्वेजी पिष्णाई विदायक आदमपुर्ण बोलो गुरु जंभेश्वर महराज की बोलो विष्णु भगवान की परमश्रद्धेई संथ भागिरजी शास्त्री आदर्निय संथ गाजुराम जी अखिल भारतिय विष्णुई महासभाके राश्ची अध्यक्ष शिदिविंदर बूडिया जी शिसुभास देडु जी वरिश उपरधान पतराम लोमरोड जी वरिश उपरधान सोमपरकास सिंगड जी वरिश उपरधान रूपा राम काली राणा जी महासभी रामशुरूप धार्निया जी कोश अध्यक्ष वेद परकाश कडवासरा जी जैकिशन सारण जी अखिल भारतिय विश्णोई युवा मोर्चा के राश्चर ध्यक्ष भाई जैसुक सिंगड जी हाली में संपन हुए जिन्होंने एजिन गेम्स के अंदर कांसे पतक को जीत कर हमारे समाज के नाम रोशन करने का काम किया बेन किरिन गुदारा जी भाई सोमराज जी आई एस मनोजी टोहाना मनोरलाल जी कडवासरा गोरदिन जी बांगडवा जी दादूराम जी भादू चाम जी घिचड डॉक्टर राम परकाश जी मंचासीन सभी युवाओं के प्रेणा शुरोत समानित साथीगर्ण और हमारे समक्ष विराजे हुए बहुत इमान और समान के योगे बुजर्गों मातर शक्ति बहनों और भाईयों मुक्ति धाम मुकाम की पवित्र धरा को नमन करते हुए संद समाज के चड़नों में नमन करते हुए मैं आप सभी का यहाँ पधारने पर और मुझे इतना मान सम्मान देने पर हाथ जोड़ कर धन्यवाद करता हूँ मुझे खबर मिली कि हाली में ही अखिल भारतिय विश्णोई युवा मूर्चा के नई टीम आयूजित हुई है संगठित हुई है तो सबसे पहले तो इस मंच की माध्यम से मैं सभी नव नियोक पततिकारियों को हारदिक बधाई देता हूँ उनका अबिनंदर करता हूँ और उनसे फ्रार्थना करता हूँ कि आपने केवल पद लेना नहीं है वलकि समाज को काम देना है अब सभी के कंधों पर नई जिम्मिदारिया आ गई है अब सभी से समाज की उम्मीदे अपेक्षाएं बढ़ गई है तो पूरी मेहनत के साथ न मिष्ठा और इम्मानदारी के साथ अपनी जिम्मदारियों को निभाएं ऐसी मेरी आपसे प्राफना है पद की गरिमा क्या होती है पद की प्रतिष्ठा क्या होती है पद की परिभाशा क्या होती है इसे देविंदर बूडिया जी से बहतर कौन जानता है जब से इन्होंने अक्हिल भारतिय बिशोई महासवाक ये जक्ष्टा संभाली है ऐसा लगता है, कि मारे समाज में विकास कारियों की नदिया बेहने लगती है मंद्रियों का निर्मान, भवणों का निर्मान राष्टी संमेलन, अंतर राष्टी संमेलन समाची लोगों को इंसाफ तलाना मुहीम चलाना, संघर्ष करना ये कभी रुकने का नाम ही नहीं लेते है और बूडिया जी तो कहा करते हैं कि वैसे तो मेरी उमर 30 साल की है बाकी मेरा तजुर्बा है, लोगों का प्यार है और इनकी बात सही भी है क्योंकि जिस रफतार के साथ जिस जजबे के साथ ये काम करते है कौन मना कर सकता है कि नौजवानों से पीछे है तो साथियो इस उमर में जिदी दिविंदर जी इतनी मेनत कर सकते है तो आप और हम तो नौजवान है तो पूरी इमानदारी के साथ और संगठेत होकर हम काम करें ऐसी मेरी आपसे प्रातना है क्योंकि अब आपका समय, आपकी उर्जा, आपकी शमता केवल आपके और आपके परिवार तक सीमित नहीं रहनी चाहिए बलकि समाज के प्रति, जरूरत मंदों के प्रति समर्पित होनी चाहिए इसी आश्च और उमीद के साथ आज मैं आपकी बीच में आया हूँ मैं भी हराणा के अंदर सबसे युवा विधायक हूँ और इस नाते से भी लोगों की नजरों में मुझसे भी अपेक्षाएं और उमीदें बढ़ जाती है तो का करते हैं कि मैं भी देखा कि भवे बोले कुकर है आदंपूर खातर के काम करे है के गोल खिलावे है भजनलाल को पोतो कुल्दीब गो जोरो घर गो समाज को देश को नाम रोशन कर सके है कि कि मी को निपल ले गे तो इस प्रकार की बाते लोग कहते हैं और युवा होने के नाते लोगों के मन में उनकी नजरों में हमसे अपेक्षाएं बढ़ जाती है और बढ़नी भी चाहिए क्योंकि आप और हम में एक अलग प्रकार की उर्जा होती है कुछ कर दिखाने का जज़बा होता है मेरा ऐसा मानना है साथियों कि आप तो साथियों जैसे मैं कह रहा था कि आप और हम इस उर्जा को इस सोच को इस जज़बे को किस प्रकार से अपने समाजिक और विविसाइक जीवन में उतारते है यो राप और हम पर निर्बर होता है दुरू जम बेशवर मराज भी युवा वस्ता में थे महश 34 वर्ष के थे जब उन्होंने विश्णुई समाज की 29 नीवों के मातियम से नीव रखी थी शहीद माता अमृता देवी जी भी युवा वस्ता में थी जब उन्होंने अपना बहान बलिदान दिया था और पिछले सदी में बीरबल जी खीचड गंगराम जी इशरवाज नियाचन दिधारनिया जैसे जी जैसे हमें इनसे प्रेड़ना लेनी है मैं यह नहीं कह रहा कि आपको अपने जान की कुर्बानी देनी है मेरे कहने का उदेश्य यह है कि आप और हम भागेशाली है कि हमें 29 नेमों के रूप में आदर्श और सिधान विरासत में मिली है आज से साड़े पांट सो साल पहले रूजंबेश्वर महराज ने पर्यावन स्रक्षन की दूरदर्शी सोच को लेकर पूरी मानवता को एक वैचारिक क्रांती देने का काम किया था और मेरा ऐसा मानना है कि यदि हम जांबो जी महराज के दिखाएगवे रास्ते पर चलने लगे और सही मायनों में 29 नियमों को अपने जीवन में धारण करने का काम करेंगे तो हम जीवन में कभी भटक नहीं सकते कभी किसी का बुरा नहीं कर सकते और एक अच्छा सधान्त बाद इस सम्रिद जीवन बतीद कर सकते मुझसे पहले सभी वक्ताओं ने बहुत ही भैतरिन ढंक से अपनी बातों को आपके समख्ष रखा मैं भी रास्ते में लाइफिट देख रहा था मुझे बहुत कुछ सीखने को मिला मैं आप सभी का भारी हूँ लेकिन जब मेरी बारी आती है जब भी मुझे इस प्रकार से समाजिक आयोजनों में अपना उत्वोधन देने का अफसर दिया जाता है तो बड़ा अजीव लगता है थोड़ा हिचकचाट सी होती है प्यूकि मुझे अभी भी बहुत कुछ सीखना बाकी है आप सभी सर्वगोन संपन है आप सभी को जीवन का अनुभव है तो इसलिए आज मैं केवल एक बात कहकर अपनी वानी को विराम देने का प्रयास करूँगा एक ऐसी सोच एक ऐसी रननीती जिसने हमेशा मेरे जीवन में मुझे काम्याबी दलाई है मैं उसे आप से साज़ा करने का प्रयास करूँगा इस प्रकार के जो आयोजन होते है मेरा ऐसा मानना है कि देश के कोने कोने में हर दूसरे दिन होते है लेकिन इन सम्मेलनों में जो समवाद होता है जो सीख हमें मिलती है जब तक हम उनको अपने जीवन में उतारने का काम नहीं करेंगे, तब तक ऐसे आयोजनों का कोई अर्थ नहीं है, कोई लाब नहीं है, विशेश रूप से युवा साथियों से मेरी अपील है, कि आप और हम वरतमान काल में अपने युवा वस्ता में जीवन के ऐसे मोड पर आ चुके करेगा और हमारी निजी जीवन में हमारे चरित्र को तै करेगा, तो मेरी आप सभी से प्रातना है, कि आजब आप घर जाएं, तो आंक बंद करके, बहुत ही गंभीरता के साथ, बहुत ही गहराई के साथ सोचें, ध्यान करें, कि आने वारे दस सालों में मैं खुद को कैसा और कहां देखना चाता हूँ, और फिर सोचें कि वहां तक पहुंचने के लिए मुझे क्या क्या कदम उठाने की आवशकता है, मन ही मन में अपने भविश्य की तस्वीर बनाने की कोशिश करें, और फिर सोचें कि अपने जीवन में मुझे क्या क्या बदलाव लाने है, उस दिशा में अब अथक प्रयास करने की कोशिश करें आप खुद से सवाल करें कि क्या जिस पेशे में मैं वर्तमान में हूँ क्या मैं उसे संतुष्ट हूँ क्या मैं एक अच्छा इंसान हूँ क्या मैं आने वाले समय में मुझे लगता है कि मुझे अपना पेशा बदलना चाह हूँ इन प्रकार के सवालों का जवाब आपको अंतरा आत्मा में खोजने का प्रयास करना है गला खराब है उसके लिए मैं माफ़ी चाहता हूँ तो जैसा मैं कह रहा था कुछ से सवाल करें आप कि जिस दिशा में मेरा जीवन जा रहा है जिस दिशा में मैं जा रहा हूँ क्या वो सही है क्या उससे मैं संतुष हूँ क्या मुझे अपने आदतों को सुधारने के अवशक्ता है क्या मेरी सोच सकरात्मक है तो आप सोचे कि अपने जीवन में मुझे क्या-क्या बदलाव लाने है और फिर विश्नेशन्ड करे और अपने जीवन में उन आदतों को सुधारने का परियास करे और साथवे विफलताओं से कभी घबराना नहीं है जीत और हार सफलता और विफलता ये जीवन के दो पहलू है गिर कर संभलने को ही जिन्दगी कहते है विफलता किसी की जीवन से भी दूर नहीं है और जीवन में इंसान को बहुत कोई सिखा देती है मैं भी लोकसभा को चुना भारा लेकिन मेरे होसले बुलंद रहे मैंने फिर प्रियास किया मुझे काम्याभी प्राप्त हुई हो सकता है कि भविश्य में मेरे जीवन में और भी उत्वाज चुड़ाव आएंगे लेकिन मेरे होसले बुलंद रहेंगे मेरे सपने बुलंद रहेंगे क्योंकि जो तस्वीर मैंने अपने भविश्य में अपने जीवन के लिए बनाई है, उस दिशा में मैं पूरी मेहनत और निष्ठा के साथ काम कर रहा हूँ, पढ़ाई लिखाई के माध्यम से, अपने professional choices के माध्यम से, एक अच्छा इंसान बनने के प्रयास करने के माध्यम से, अपने मांसिक स्वास्त को, अपने शारीरिक के माध्यम से, आदंपुर की विकास के लिए में दिन रात मेहनत कर रहा हूँ, और ऐसा मेरा मानना है कि यदि आप अपने कारे को सथी निष्ठा के साथ करें, मेहनत के साथ करें, तो वैसे भी सही मायनों में आप कभी विफल होई नहीं सकते, तो साथ यू जादा ना कहते हुए, मैं यह कहना चाओंगा, कि सफलता असानी से नहीं मिलती, यदि ऐसा होता तो हर दूसरा इंसान सफल होता, इसमें मेहनत लगती है, खून बसीना लगता है, त्याग लगता है, समर्पन लगता है, लेकिन हाँ जो परिश्रम करने के बाद, मेहनत करने के बाद भल मिल मिलता है, वो सरवशेश होता है, जब हम जीवन में सफल होते हैं, तो समाज में एक विशेश स्थान मिलता है, सम्मान मिलता है, आपको और अच्छा करने के लिए आत्म विश्वास आपको आपके अंदर जाग उठता है, तो साथियो, विफलता से घबराना नहीं है, और प हम सभी को अरजुन के तरह बनना है अपने लक्ष को उस चिडिया की आंग के समान समझ कर धीरे धीरे छोटे छोटे कदमों की अनुसार हमें उस लक्ष की और आगे बढ़ना है अंग्रेजी में बहुत पुरानी कहावत है कि यू जोजे मान्स कारेक्टर बाइद फाइफ क्लोजेश असोसियेट्स इन फ्रेंड्स इसका अर्त है कि यदि आप किसी के चरित्र को परखना चाहते हैं तो अप उस इस इसान के जो सबसे करीबी दोस्त है जो भाई बंदू है उनसे जाकर मिले तो यदि जरूरत पड़े तो अपने संगत को भी बदले और अपना समय उन लोगों के साथ बिताएं जो खुद मोटिवेटेड हो और जो आप जो सकरातमक सोच रखते हो और आपको जीवन में सफल होने में आपको प्रेद करने का काम करें अपने आज़तों को दोहरने का भी आप प्रयास करें और आ प्रेशनोई मेरे खाल में 9 या 10 वर्ष की अथलीट है जो पूरे देश में अपना नाम कर रही है हाली में संपन हुई एजिन गेम्स के अंदर करन दुदारा जी ने भाई रभी विश्णोई जी ने मेडल हासिल करके अपने हमारे समाज का देश का नाम रोशन करने का काम क किया है परी आएस बने रवी सहाग आएस बने भाई सुम्रा जी आई एस हमारे हमारे समक्ष विराजे हुए हैं हाली में दिनेश विश्णोई आई पीएस बने तो तमाम ऐसे हमारे नौजवान साती हैं जो अपने परिश्रम के माध्यम से थाबित कर रहे हैं कि कुछ भी ह मजदीक आ रहे हैं आज राजस्थान में सियासी सरकर्मी का महौल है लेकिन यह जो प्लाटफॉर्म है जो हमारे कारेकर में समाजिक है इसलिए मैं कोई राजनेतिक बात नहीं करूंगा बलकि सिर्फ इतना ही कहना चाहूंगा कि आने वाले राजस्थान के चुनाओं के अंदर आप बहुती जागरुपता के साथ बहुती सोच समझकर अपना वोट डाले किसी भी लोगत अंदर के अंदर आपके वोट की बहुत एहमियत होती है बहुत शक्ति होती है आपकी वोट के अधार पर आपके परिवार का और पुराने वाली पीडियों का भविश्चिन अधारत होता है मेरा ऐसा मानना है कि आज हमारे देश के प्रधान मंत्री युवा शक्ति के महत्व को भली बांती समझते हैं स्किल इंडिया, फिट इंडिया, मेक इंडिया, स्टार्ट अप इंडिया और वी दो दिन पहले ही मेरा युवा भारत या माय भारत योजनाओं के मादियम से अधर्णी मोदी जी ने युवाओं के प्रतवा को, युवाओं के कोशल को निखारने के कई अफसर प्रदान किये तो मैं ऐसे अच्छे लोगों का साथ देना चाहिए और विशेश गूरूप से मेरा ऐसा मानना है कि आपका राजनेतिक दल कोई भी हो लेकिन समाजिक बल एक होना चाहिए आप किसी भी राजनेतिक विचारधारा से क्यों न जुड़े हो लेकिन समाजे ग्रूप से हमें एक जुड़ता बनाई रखने चाहिए इसी में ही समझदारी है इसी में ही मजबूती अब सभी काफी समय से यहां पर विराजे हुए है जादा ना कहते हुए मैं इतने कहना चाहूँगा कि बिल्लो जी महराज की रेड़ो माई में सदियों पहले फालगुल के अवसर पर और आसोज के मावसर पर इधो मेलों की जो परिंपरा यह शुरू हुई थी समाज को हम कैसे आके बढ़ाएं समाज में हम धर्म का महत्व कैसे बढ़ाएं समाज की समस्याओं का समधान कैसे करें तमाम ऐसे विशों पर इन आयोजनों में चर्टाएं और पूरे धेश भर से विश्णोई समाज के लोग यहां एकत्रत होते हैं, दूसरे से मिलते हैं, ध्यान करते हैं, धोग लगाते हैं, समाज को इन सभी आयोजनों से मजबूती मिलती है ऐसे पहलों को मैं सराता हूँ, उनका स्वागत करता हूँ और पुने आप सभी से प्रातना करता हूँ, कि जो जो सीख हमें इन समेलों से, इन आयोजनों से मिलती है, इनको विशेश रूप से सही माइनों में अपनी जीवन में उतारने का प्रयास करें, उन्हें मैं अखिल भ कि इनको बढ़ाई देता हूँ, आशा और उमीद करता हूँ कि आपका रुमारा संपर्क विशे में बना रहेगा, और विश्वास दिलाता हूँ, कि मेरी तरफ से, जो भी छोटी कोश्य हो सकेंगी, मैं हर कदम पर, हर मोड पर समाशे काम आता रहूँगा, आप सभी ने हम परा नहीं सकता, जाने जाने में मुझसे कोई भूल चुक हुई हो, तो भरी सभा में आपसे शमा भी चाता हूँ, आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद, आभार, जै हिंद, जै भारत.